इस वक्त हमारे साथ हैं कांग्रेस मीडिया विभाग के प्रमुख रणदीप सुरजेवाला। सुरजेवाला जी, किसानों को लेकर जो बड़ा लड़ाई यहाँ पर छिड़ी हुई है, खासतौर से कई सवाल और उपवास पर हैं शिवराज सिंह चौहान, क्या कहेंगे आप?
झूठा उपवास छोड़कर, स्वांग और ढोंग की राजनीति छोड़कर किसानों की समस्याओं का हल करे भाजपा और शिवराज सिंह चौहान, नहीं तो राजनीतिक वनवास पर जाने की तैयारी कर लें, क्योंकि कांग्रेस आ रही है और कांग्रेस किसानों को न्याय देने में सक्षम है। क्या ये सच नहीं कि छह छह किसानों की नृशंस और निर्मम हत्या पुलिस की गोलियों और लाठियों से मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान और भाजपा के आदेश पर हुई? क्या ये सच नहीं कि आज भी आलू पैदा करने वाला, प्याज पैदा करने वाला, सोयाबीन और गेहूं पैदा करने वाले किसान को फूटी कोड़ी कीमत के आ, मिल नहीं रही, न लागत मिल रही, न कीमत मिल रही, न जो मोदी जी ने कहा था लागत पर 50 प्रतिशत मुनाफा वो मिल रहा। क्या ये सच नहीं कि पूरे मध्य प्रदेश और देश का किसान कर्जे के बोझ से पीड़ित है? एक लाख पचास हजार करोड़ आप चंद मुट्ठी भर धन्ना सेठों का कर्जा माफ कर देती है मोदी सरकार, पर किसान का कर्जा जो है माफ करने की क्षमता नहीं। क्या ये सच नहीं कि किसान को आतंकवादी बताया जा रहा है? वो हरिनारायण यादव हों जो भाजपा के सांसद हैं और जो कृषि पर जो स्टैंडिंग कमेटी है पार्लियामेंट की उसके अध्यक्ष हैं, या भाजपा के कृषि मंत्री हों उनके द्वारा, ये कभी मंजूर नहीं होगा। एक निर्णायक संघर्ष होगा और धरती पुत्र किसान को पूरा सम्मान और न्याय देना पड़ेगा।
आपको एक बड़ा मुद्दा मिल गया है और ये बीजेपी कह रही है कि दरअसल खुद भड़का रही है कांग्रेस इस मुद्दे को। कुछ वीडियो रिलीज किए गए हैं आपके विधायकों के खिलाफ।
भारतीय जनता पार्टी इस षड्यंत्र की राजनीति को कब बंद करेगी? स्वांग और ढोंग की राजनीति को बंद कर किसान के आंसू, पीड़ा और उसके खून और फांसी पर झूलते किसान के उत्पीड़न को कब देख पाएगी? कब वो सत्ता के अहंकार से ऊपर उठकर जलते हुए किसान की व्यथा को देख पाएंगे, सुन पाएंगे, महसूस कर पाएंगे? अगर ऐसा नहीं करेंगे तो ये हमारे लिए मुद्दा नहीं, ये देश के अन्नदाता की चित्कार और पुकार है। और उस चित्कार और पुकार में कांग्रेस, कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता साथ खड़ा रहेगा। हम निर्णायक संघर्ष लड़ेंगे इस देश के अन्नदाता के लिए और उसके साथ अन्याय नहीं होने देंगे।
मेरा आखिरी सवाल है, आप हरियाणा से आते हैं और एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने की, किसान आंदोलन खड़ा करने की, साझा आंदोलन खड़ा करने की विपक्ष कोशिश कर रहा है। हरियाणा में भी हम देख रहे हैं किसान एकजुट हो रहे हैं।
मंदसौर मध्य प्रदेश में जो हुआ उसका एक चित्र खट्टर सरकार द्वारा शाहबाद कुरुक्षेत्र में भी दिखाया गया, जब आलू और प्याज के किसान को लाठियों से पीटा गया। ये तो ईश्वर की अनुकंपा है कि किसी किसान की हत्या नहीं हुई, परंतु जो चोटें लगी वो वैसी ही चोटें हैं जैसे लाला लाजपत राय के सीने पर स्वतंत्रता संग्राम के समय लगी थी।
ये एक और स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई है, इस देश के अन्नदाता की चित्कार और पुकार की लड़ाई, और उसमें कांग्रेस उनका समर्थन करेगी, साथ खड़ी रहेगी।
धन्यवाद बात करने के लिए रणदीप सुरजेवाला, कांग्रेस मीडिया विभाग के प्रमुख और किसानों की लड़ाई को लेकर एक बड़ा संघर्ष छेड़ने का ऐलान। कैमरामैन ललित के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज़, दिल्ली।